हाई गाईज मेर नाम है कलपेश कर्ग और अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं वेलकम करता हूँ दोस्तों जैसे ही आप यूट्यूबर बनते हैं अपना एक चैनल खोलते हैं तो सबसे पहला लक्ष आपका होता है कि आप 1,000 सब्सक्राइबर और 4,000 गंटे का वाच टाइम पूरा करें और अपने चैनल को मौनिडाइस करें जैसे ही आपका ये पहला काम हो जाता है तो उसके बाद आप इंतजार करते हैं कि कब हमारे 5,000 सब्सक्राइबर हो जाए और हम फैम बीट पर अपना एकाउंट बना ले और एकाउंट बनाने के बाद हमें स्पॉंसर सिप मिले तो यहाँ पर दोस्तो आज हम फूरी डीटेल जानने वाले हैं कि 5000 सब्सक्राइबर होने के बाद किस तरह से आप फैम बीट पर अपना एकाउंट बना सकते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले खास निवेदन कि अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि इसी तरह के उप्योगी वीडियो का टुटोरियल मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूं तो आई अब वीड सब्सक्राइब डाट कॉम इस वेबसाइट पर आ जाना है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेज आ जाएगा यहां पर दुस्तो आपको दो तरह से साइन अप कर सकते हैं आप एक तो एस ब्रांड और दुसरा है एज गीटर तो मैं एक यूटीव क्रियटर हूं तो मैं यहां पर एज एक यूटीव क्रियटर पर क्लिक करने वाला हूं अब जैसे ही आप ऐसे creator पर sign करते हैं अब जैसे ही आप ऐसे creator पर click करेंगे यहां पर बताया जा रहा है if you top paying sponsorship today you need at least 5000 follower on a channel to join our marketplace मतलब आपको 5000 follower चाहिए या तो यूट्यूब पर या फिर थम लर पर तो यहां पर हम sign up with YouTube करने वाले हैं अब यहां से हमें वो account पूछ रहा है तो हमें जो हमारा account है वो select करना है चलिए यहां से में जो मेरे चैनल का account है वो मैंने सिलेक्ट कर लिया है यहां से मैं अपना चैनल सिलेक्ट कर रहा हूं यहां से मैं इसको एलाउ कर रहा हूं अभी कह रहा है कि creator sign up we have encountered an error with the account you were trying to link you need at least 5000 follower to connect this account अभी कह रहा है कि आपके 5000 सब्सक्राइबर नहीं है लेकिन मेरे तो यहां पर 10,000 के आसपास हैं एक दूसरे account में तो कोई बात नहीं अब मैं यहां पर support at fambit को मैं email करूंगा कि यहां पर मुझे error बता रहा है और वो लोग मेरा पर sign up with YouTube and यह हमने email select कर लिया और यहां से हमने चैनल को select कर लिया यहां से हमने allow कर लिया फिर भी यह हमें बता रहा है इसका एक reason यह है कि शायद मैंने अपने जो subscriber हाइड करके रखे हुए है तो चलिए एक बार मैं अपने subscriber को जो हाइड किया हुआ है उसको मैं वहां से हटा लेता हूँ क्योंकि हो सकता है कि fanbeat हमारे subscriber को read नहीं कर पा रहा है तो वहां से एक बार मैं उसको unhide कर लेता हूँ दोस्तों यहां पर मैंने अपने चैनल पर जाकर जो subscriber हाइड कर रखे थे उनको मैंने unhide कर दिया है अब मैं वापस से एक बार go back जा रहा हूँ यहां से मैं sign up with YouTube वापस कर रहा हूँ यहां से हम चैनल को सेक कर रहा है यहां से हम allow कर रहा है यहां आप देख सकते हैं here is the account that you have selected to sign up with यह अपने यहां पर जो follower है वो भी बता रहा है अब यहां पर हम एक category इसकी चूज कर लेता है कि यहां पर अधर डाल देते हैं तो यहां पर मैंने category में अधर सिलेक कर लिया है और यहां पर हम एक email ID भी डाल देते हैं और यहां पर मैं अपना एक email ID डाल देता हूं और यहां पर दोस्तों हम एक password बना देते हैं दोस्तों यहां पर मैंने password बना दिया है और यहां से हम करते हैं sign up अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर लिखा है congratulations you your account has been successfully created you should receive an account validation email shortly when this validation has been completed you will be able to log into your account if you do not get the validation email please contact support अब आप देख सकते हैं यहां पर उपर हमें email आ गया है तो इसको में click करता हूं यह दिखे please confirm your email address to join Fembit तो यहां पर हम confirm email के उपर click करते हैं यहां पर email validation हो चुका है अब simply हमें कुछ नहीं करना है यहां पर email ID और password डलना हैं चलिए मैं email ID पास्वर्ड लग करता हूं अब दोस्तों जैसे ही हमने login कर लिया यह कह रहा है कि Fembit requires that all users have their address added to their profile for validating program eligibility in order to continue to use Fembit please add your address to your profile अब कह रहा है कि आप अपना address भी यहां पर add कर लीजिए तो चलिए यहां पर हम हमारा जो address है वह एड़ कर लेता है जैसा ही मैंने ओके पे क्लिक किया है यहां पर address add करने का page आ गया है यहां पर दोस्तों मैंने address line 1 address line 2 city state और अपना जो पीन कोड है वह डाल दिया है और डालके यहां से हम save करते हैं आप देख सकते हैं यहां पर उपर लिखा है address saved तो दोस्तों यहां पर हमने हमारा जो फैम बीट का account है वो बना लिया है अब इसे कैसे यूज करते हैं और यहां पर sponsorship कैसे लेते हैं sponsor ship मिलने के बाद क्या क्या करना होता है और हमें यहां से पैसे कैसे मिलते हैं तो उसका एक वीडियो मैंने detail में बना कर description में उसका link दिया हुआ है तो उसे देखकर आप इसके बारे में और अधिक जानकरी प्राप्त कर सकते हैं तो यह वीडियो अच्छा लगाएं तो like करे और share करें और अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं क्या है तो subscribe करें आज तक लिए इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक लिए जाए हिन जाए बारत जाए बारत जाए बारत देशाना